नमस्कार दोस्तों मैं वेश नवी स्वागत करती हूँ आप सभी का फास्ट इंडिया न्यूज वन में आए देखते हैं आज की कुछ मुख्ये खबरें तारांकन उत्तर प्रदेश के सीम योगी आदितिनाप की विकासवादी नीतियाम लोगों के लिए जी का जनजाल साबित हो रही है जनपत महुबा में कानपुर सागर राष्ट्रिय राजमार किनारे वर्षों से बसे लोगों के खिलाप चलाये जाने वाले अतिक्रमन अभियान को लेकर जनता के बीच खासा रोश दिखाई दे रहा है गरीब परिवारों ने दियम महुबा की चौकट पर पहुंच न्याय की गुहार लगाई है परियादियों को भरोशा देते हुए जिलादिकारी सतेंद्र कुमार ने समस्या को जल्द निस्तारित कराये जाने का आश्वा संदिया है आपको बता दे की प्रशासन द्वारा चलाय जा रहे अतिक्रमन अभियान के चलते आम जन्मानस को खासी मुसीबतों का सामना करना पर रहा है शेहर के कानपुर सागर राष्ट्रिय राजमार पर वर्षों से अपनी आजीविका चला रहे परिवारों के सामने दो वक्त की रोजी रोटी पर सवालिया निशान लगते दिखाई दे रहे हैं जिसको लेकर तकरीबन दो दर्जन से अधिक परिवारों ने दियम महुबा की चौकट पर पहुंच न्याय की परियाद लगाई है परिवारों ने जिलादिकारी महुबा से मुलाकात कर समान रूप से कार्यवाही किये जाने की मान की है साथ ही साथ उन्होंने किसी अन्यस्थान पर जमीन मुहया कराए जाने की अपिय भी की है अगर आपको तैम दिया जाएगा कि इतने टैम का है तो फिर देखेंगे सर हमारी समस्या यह है कि हमारी दुकाने हटाई जा रही है उसके उसमें आए थे हम लोग की हमारी जिलाभी कारी मानियर सुन लेंगे कुछ वर्यार लेकर आए थे उनके आए कि उनी से अपनी अपियल किये कि साब हम लोग बहुत परिसान है और यह लोग सीधे आते हैं बुल्डो चाला देते हैं तो हम लोग का बहुत सतीक रस्त होता है और हम सीमा से बहुत दूर है आज के लिए बस इतना ही कल फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसे ही कुछ खास और बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए देखते रहें फास्ट इंडिया न्यूस बन